गुलंदे शेहर में एक बर फिर एक हैवान ने हैवानियत की सारी हदें पार कर दी मामला पहासू थाना क्षेत्र का है जहां दरिंदे ने पहले चार साल की मासूम के साथ रेप किया और फिर बाद में मासूम की गला दबा कर हत्या कर दी इतना ही नहीं घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी ने बच्ची के शव को नाले में फेंग दिया जानकरी के अनुसार बच्ची अपने ननिहाल में एक जनम दिन पार्टी में आई थी यहां पार्टी खत्म होने के बाद हैवान बच्ची को उठा ले गया जिसके बाद उसे अपनी हवस का शिकार बनाया और हत्या कर शव को नाले में फिंक दिया वहीं जब परेजनों को घर पर बच्ची नहीं मिली तो उन्होंने पुलिस में शिकायत की जिसके बाद पुलिस ने आरूपी को ग्रफतार कर बच्ची के शव को नाले से बरामत कर लिया पहासुताना शेत्र में कल रात में ऐसे एक जनमदिन पार्टी में पार्टी स्पीट करने के लिए यह लोग गये थे उसी गाउव लोग पहासुगे का बेर गाउव का उसी में ये चार साल का बच्ची भी गये थे उनकी माँ उनका पडोसी ऐसी इसी में अभी मुलजने सावर वो भी गये थे ये सावर बच्ची का देखा फिर उनके पीछे आया ऐसे वो पडोसी हैं बच्ची उनकी मादा के साथ उनका गर में सो रहे थे अराउंड टू एयम ये अंदर जा करके बच्ची का ऐसे मूँ बंद करके लेके गए थे उनका बलातकार कर दिया बलातकार करने के समय उनका व्यू यह है बच्चे रो रहे हैं मैं उनका नोस का इसे कावर कर दिया, वो ज्यादा साउंड हो गई, मैं गला दबागर के हत्या कर दिया, फिर उदर से तीन-चार किलो मेटर में एक चोटा वो ब्रिट के नीचे चुपाया, बाडी का, उदर से बाग गया, ये जानकारी सुबह पांच बजे इनका मा का हो कब ये मा देका नस्तिक में बेटी नहीं है, फिर पूरी गाव ऐसे गाव में तलाश कर दिया बच्ची के लिए, नहीं है, आट बजे डायल हंडर का इंफरमेशन हो गई, डायल हंडर का मद्यम से ताना का जानकारी मिला, वो जल्दी फोर्स उदर पहंच करके पुच्चा फिल्हाल पुलिस ने आरोपी को गरफतार कर जेल भेज दिया है, लेकिन चार साल की बच्ची से हुई दरंदिगी के बाद एक बार फिर समाज को शरमसार होना पड़ा, बड़ा सवाल ये है कि आखिर कब तक ऐसे ही महिलाओं और बच्चीयों के साथ हो रही दरंदिग्यो की वजह से समाज को शरमसार होना पड़ेगा, पंजाब के स्री टीवी के लिए बुलंद शहर से इकबाल सहफी की रिपोर्ट